दोस्तों, आज मैं आपको आपके पसंदीदा channel mix GK by GK Agarwal के माध्यम से हमारे देश में जन्मे एक मठवासी संत, जिन्होंने अपने छोटे से जीवन काल में अपने सत्कार्यों के और प्रगति के कारण प्रसिद्धि प्राप्त की। वे केवल देश के ही नहीं, देश के अलावा उन्होंने विदेशों में अपने ज्ञान और मंतव्यों का लोहा मनवाया। वह ऐसे महापुरुष थे स्वामी विवेकानंद। ऐसे 19वीं सदी में भारतीय विद्वान रामकृष्ण परमहंस के शिष्य और भारतीय संस्कृति एवं साहित्य विदेशों तक वे थे स्वामी विवेकानंद। उन्होंने भारत के आध्यात्मिक उत्थान, स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट के लिए बहुत ही कार्य किए। पश्चिम के देशों में वेदांत फिलोसॉफी को फैलाया और संपूर्ण जीवन देश के गरीबों के लिए उत्थान में लगाया, समर्पित कर दिया। इसके लिए वे हमेशा लालायित रहते थे। इन्होंने देश के युवाओं में प्रगति करने के लिए नया जोश और उत्साह भर दिया। वे एक ऐसे देशभक्त थे जिन्होंने संत के रूप में जाने जाते थे, इसलिए उनके जन्म दिवस को आज राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में हम सब मना रहे हैं। इनकी आश्चर्यजनक याददाश्ती के लिए इन्हें कुछ लोग श्रुतिधरा भी कहते थे। स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी सन अठारह में हुआ, जिनका घर का नाम नरेंद्र दत्त था। नरेंद्र की बुद्धि बचपन से ही बड़ी तीव्र और परमात्मा को पाने के प्रति लालायित थी। अत्यंत गरीबी में भी नरेंद्र बड़े अतिथि सेवी थे, स्वयं भूखे रहकर के भी अतिथियों को भोजन कराते थे। रामकृष्ण परमहंस की प्रशंसा सुनकर नरेंद्र उनके पास पहले तो तर्क करने के लिए तैयार हो गए, किंतु परमहंस जी ने देखते ही पहचान लिया कि ये तो वही शिष्य है जिसकी उन्हें काफी दिन से इंतजार थी। परोपकार हुआ, जिसके फलस्वरूप नरेंद्र परमहंस जी के संन्यास लेने के बाद इनका नाम विवेकानंद हुआ। स्वामी विवेकानंद अपना जीवन अपने गुरुदेव स्वामी रामकृष्ण परमहंस को समर्पित कर चुके थे। शुरू के गुरु के प्रति ऐसी अनन्य भक्ति और निष्ठा के प्रताप से ही वे अपने गुरु के शरीर और उनके दिव्यतम आदर्शों के उत्तम सेवा कर सके। गुरुदेव को वो समझ सके, स्वयं के अस्तित्व को गुरुदेव के संबद्ध स्वरूप में विलीन कर सके, समग्र विश्व में भारत के अमूल्य आध्यात्मिक खजाने की महक को वो पूरे विश्व में फैला सके। उनके इस महान व्यक्तित्व की नींव में ऐसी गुरु भक्ति, गुरु सेवा और गुरु के प्रति अन्य निष्ठा बहुत कहीं देखने को नहीं मिलती जो उनमें थी। 25 वर्ष की अवस्था में नरेंद्र दत्त ने गेरुआ वस्त्र पहन लिए और पूरे भारतवर्ष की यात्रा आरंभ की। सन उन्नीस अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो शहर में विश्व धर्म परिषद में भारत के प्रतिनिधि के रूप में पहुँचे और उन्होंने यूरोप व अमेरिका के लोगों को अपना शिष्य भी बनाया। उस समय पराधीन भारतवासियों को बहुत ही हीन दृष्टि से देखते थे। वहाँ लोगों ने बहुत ही प्रयत्न किया कि स्वामी विवेकानंद को सर्वधर्म परिषद में बोलने का समय न दिया जावे, लेकिन एक अमेरिकन प्रोफेसर के प्रयास से उन्हें थोड़ा समय मिला, किंतु उनके विचार सुनकर सभी विद्वान चकित हो गए। फिर तो अमेरिका में उनका बहुत स्वागत हुआ और उनके भक्तों का एक वे तीन वर्ष तक अमेरिका में रहे और वहाँ के लोगों को भारतीय तत्व ज्ञान और अद्भुत ज्योति प्रदान करते रहे। आध्यात्म विद्या और भारतीय दर्शन के बिना विश्व अनाथ हो जाएगा, यह स्वामी विवेकानंद जी का दृढ़ विश्वास था। इसीलिए अमेरिका में उन्होंने रामकृष्ण मिशन की अनेक शाखाएँ स्थापित की। अनेक अमेरिकन विद्वानों ने स्वामी विवेकानंद को अपना गुरु बनाया। वे सदा अपने को गरीबी का सेवक भी कहते थे। भारत के गौरव को देश देशांतरों में उज्जवल करने और उन्हें सदा प्रयत्न करते रहे। शिकागो में प्रथम विजिट के बाद यात्रा के दौरान जमशेदजी टाटा को अन्वेषण एवं शिक्षण संस्थान रिसर्च एंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को बनाने के लिए उन्होंने खोलने के लिए प्रेरित किया। 4 जुलाई सन 1902 को मात्र जब इनकी उम्र साढ़े अड़तीस वर्ष ही थी, वे बेलूर मठ में रात नौ बजकर दस मिनट पर उनकी मृत्यु हो गई और उनके शिष्यों ने कहा कि उन्होंने महासमाधि ले ली है। उनका अंतिम संस्कार गंगा नदी के किनारे पर किया गया। अंत में स्वामी विवेकानंद जी के बारे में उनके विचारों से प्रेरित होकर आज की युवा पीढ़ी से यही कहना चाहूँगा कि वीर लक्ष्य प्राप्ति से पहले तुम रुकना मत, सत्य के पथ पर चलना, झूठ के आगे झुकना मत। हर युग में भारत का गौरव बनकर उनके विचारों हमारे हृदय में समाएँगे। स्वामी विवेकानंद हमेशा युवाओं के आदर्श और प्रेरणा स्रोत कहलाएँगे। गर्व से हम भारत की गौरव गाथा गाते हैं, स्वामी विवेकानंद के चरणों में शीश झुकाते हैं।
आप सभी आज एक महान व्यक्तित्व स्वामी विवेकानंद को ध्यानपूर्वक सुना व उनके विचारों को समझने का प्रयास किया, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार। जय हिंद, जय भारत।